नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में बस तेरे लिए। और आज हम बस तेरे लिए ही यह वीडियो लेकर आए हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो उत्तराखंड के प्रमुख व्यक्तियों के उपनाम के बारे में है, जिससे हर साल हर पेपर में यह क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं, let's go for this video. तो उत्तराखंड के प्रमुख व्यक्तियों के उपनाम नंबर एक पर जो आते हैं हमारे, वह है गोविंद वल्लभ पंत, जो हिमालय पुत्र और भारत रत्न के नाम से जाने जाते हैं। और नंबर दो पर हेमवती नंदन बहुगुणा, जो धरती पुत्र और हिमपुत्र के नाम से जाने जाते हैं। नंबर तीन पर है श्रीधर किमोठी, जो उत्तराखंड का आज़ाद के नाम से जाने जाते हैं। नंबर चार पर इंद्रमणि बडोनी, जो उत्तराखंड का गांधी और उत्तराखंड की रीढ़ के नाम से जाने जाते हैं। और शिव प्रसाद डबराल, जो इंसाइक्लोपीडिया ऑफ उत्तराखंड के नाम से जाने जाते हैं, जिन्होंने उत्तराखंड का इतिहास नामक बुक लिखी थी। नंबर छः पर है हमारे सुरेंद्र सिंह भंडारी, जो उत्तराखंड एक्सप्रेस के नाम से जाने जाते हैं। और नंबर सात पर जो आते हैं अनुसुईया प्रसाद बहुगुणा, गढ़ केसरी और काली कुमाऊं का चाणक्य के नाम से जाने जाते हैं। आठ पर है जिया रानी, जो कुमाऊं की लक्ष्मीबाई के नाम से जानी जाती है। नंबर नौ पर है बद्रीदत्त पांडे, जो कुमाऊं केसरी के नाम से जाने जाते हैं और जिन्होंने कुमाऊं का इतिहास बुक लिखी। किंग ऑफ कुमाऊं, जो हेनरी रेमजे हैं, उन्हें किंग ऑफ कुमाऊं के नाम से जाना जाता है। और नंबर ग्यारह पर आती है हमारी आयरिस पंत, जो अल्मोड़ा की बेटी और पाकिस्तान की बहू भी है, के नाम से जानी जाती है। तीलू रौतेली, जो गढ़वाल की झांसी के नाम से जानी जाती है। नंबर तेरह पर है विश्वेश्वर दत्त सकलानी, जो उत्तराखंड का वृक्ष मानव के नाम से जाने जाते हैं। और महावीर त्यागी, जो देहरादून का सुल्तान भी है। और यह बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो हर साल पूछे जाता है और यह बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और नंबर पंद्रह पर आते हैं जिम कॉर्बेट, जो गोरा ब्राह्मण के नाम से जाना जाता है। और नैन सिंह रावत, जो मौलिक पंडित के नाम से जाने जाते हैं। और नंबर सत्रह पर गुमानी है, जो लोकरत्न पंत के नाम से जाने जाते हैं। और नंबर अट्ठारह पर आते हैं मुकुंदी लाल बड़थ्याल, जो देवज्ञ के नाम से जाने जाते हैं। नंबर उन्नीस पर गौरीदत्त पांडे, जो गोरदा के नाम से जाने जाते हैं। और बीस पर गिरीश तिवारी, जो गिरदा के नाम से जाने जाते हैं। और शिव प्रसाद डबराल, जो शिव प्रसाद डबराल है, जो चाणक्य के नाम से जाने जाते हैं, और जिया रानी पिंगला या प्योला के नाम से जानी जाती है, और कल्याण सिंह रावत जो मेत्ती के नाम से जाने जाते हैं। और इससे अगले हैं जो हर्षदेव ओली, जो मुसोलिनी या शेर के नाम से जाने जाते हैं, और वो अच्छा क्वेश्चन है। और ठगुली देवी जो टिंचेरी माई के नाम से जानी जाती है। और नंबर ट्वेंटी सिक्स पर जो आते हैं हमारे माधो सिंह भंडारी, जो गुरु भंजक के नाम से भी जाने जाते हैं। तो आशा करते हैं कि यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। और जिसमें एक नाम और भी आता है जो सुमित्रा नंदन पंत के नाम से ज़्यादा जाना जाता है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है वो भी वो भी कई बार पेपर में पूछा जा चुका है, जो कि अच्छा क्वेश्चन है। और I hope कि this video की आपको अच्छी लगी होगी और सारे क्वेश्चन इम्पोर्टेंट है और आप सारे ही याद कर सकते हो, क्योंकि हर पेपर में और हर एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। और बद्रीदत्त पांडे जो है ना ये ये कुमाऊं केसरी को आपको पता तो होगा ही, इन्होंने कुमाऊं का इतिहास भी बुक लिखी थी। और अच्छा क्वेश्चन है। और इसमें जो सबसे अंतिम नाम आता है, एक नाम हम भूल चुके हैं तो उसको अभी लिख लेते हैं। और नंबर ट्वेंटी सेवन पर, नंबर ट्वेंटी सेवन पर आता है वो सुमित्रा नंदन पंत, जिन्हें गुस्से या से के नाम से जाना जाता है। और वो भी काफ़ी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, आप उसको भी याद कर चुके होंगे। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और thanks for watching this video. और ऐसी नई वीडियो के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब।